हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे घर पे बहुत ही मज़ेदार चिकन मलाई कोफ्ता। इसकी ग्रेवी जो है वो बहुत ही स्मूथ, बहुत ही सिल्की होती है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो एक बार तो बनाना बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम मिक्सी का जार ले लेंगे और आधा केजी हमें बोनलेस चिकन लेना है। इसमें हड्डी नहीं होनी चाहिए। और इसको धुल के हमें मिक्सी के जार में डाल के और इसका हमें एक दरदरा सा पेस्ट जैसे बना लेना है, मतलब कि चॉप कर लेना है इसको। थोड़े थोड़े रुक रुक के हमें चलाना है मिक्सी को और ये आराम से पिस जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो चिकन है बहुत अच्छे से बारीक हो चुका है। अब हम इसको एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसमें मसाले बना लेते हैं इसके लिए। तो यहाँ पे हम दो इंच अदरक के टुकड़े लिए हैं और छः से सात लहसुन की कली और छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, दालचीनी के टुकड़े हैं। तो इनका हमें पेस्ट बना लेना है, थोड़ी सी पानी ऐड करके यहाँ पे हमने पेस्ट बना लिया है। इन मसालों को हमें मिक्सी के जार से निकाल के और चिकन में ऐड कर देना है और उसके बाद हमें इसमें डालना है। यहाँ पे हमने तीन हरी मिर्ची को छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए थे, तो यहाँ पे हम हरी मिर्ची को भी ऐड कर देंगे और एक मुट्ठी हम यहाँ पे धनिया की पत्ती को ऐड करेंगे। आधी चम्मच हम रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे इसमें और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधी चम्मच हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, तो आप लोग भी यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लीजिएगा। दो ब्रेड हम यहाँ पे लेंगे और इसको हमने पहले ही पानी में भिगो के रख दिया था। अब इसका हमें पानी निचोड़ के और इस चिकन में ऐड कर देना है। आप ब्रेड के जगह पे भुने हुए चने का बेसन भी ले सकते हैं, भुने हुए चने का पेस्ट बना के भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ब्रेड से जो है इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो हम यहाँ पे ब्रेड का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसकी बाउंडिंग जो है बहुत अच्छे से होती है ब्रेड ऐड करने से। तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमें मिक्स मसल मसल के करना है ताकि सभी एक चीज़ चिकन में ऐड हो जाए, अंदर तक मिक्स हो जाए। चिकन में मसाले जो है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हमें इसमें डालना है, यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज को हमने कद्दूकस कर लिया था, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, प्याज को ज़्यादा ले सकते हैं। तो प्याज डाल के हमें अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इससे फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आता है, चटपटा सा टेंगी सा फ्लेवर आता है। तो ये आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो काली मिर्च ऐड करके इस अच्छे से मिक्स करके और इसे हमें रख देना है रेस्ट के लिए। तो लगभग हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दे रहे हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे फटाफट से बना भी सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे 10 मिनट के लिए ऐड कर दिया है और ये थोड़ा सा हमने निकाल कर फ्रिज में रख दिया है ताकि हम उसका इस्तेमाल बाद में कर लें। हमें जितना बनाना था उतना ही हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो थोड़ा सा पोर्शन लेंगे चिकन का और हाथों पे रोल करके वो ऐसे चपटे में शेप दे देंगे हम कबाब की तरह। तो सभी को हमें ऐसे ही बना लेना है और हाथों में थोड़े से ऑयल को लगा लेना है। देखिए सभी कबाब को हमने ऐसे ही बना लिया है। तो आप अगर चाहते हैं लंबे करने तो आप रोल की तरह कबाब, seekh kabab की तरह लंबे बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे गोल गोल करके चपटे बना रहे हैं। तो अब इसे हमें फ्राई करना है। तो गैस चूल्हे पे कढ़ाई रख के और उसमें तेल ऐड करके एक एक करके कबाब को डालते जाएंगे। जितना हमें कढ़ाई में आए उतना हमें ऐड कर देना है। एक तरफ होने के बाद दूसरी तरफ हमें पलट लेना है और इसका हमें ध्यान देना है कि गैस का फ्लेम हमें लो करके पकाना है ताकि अंदर तक अच्छे से चिकन जो है हमारा पक जाए। नहीं तो हम हाई फ्लेम करके पकाएंगे तो ऊपर से बहुत जल्दी पक जाएगा और अंदर तक पकेगा नहीं, अंदर से कच्चा ही रहेगा। तो इस वजह से हमें लो फ्लेम करके बहुत अच्छे से पका लेना है इसे। और यहाँ पे देखिए कलर भी काफ़ी चेंज हो चुका है और हमारा कबाब जो है वो बहुत अच्छे से फ्राई भी हो चुका है। तो अब हमें इसको निकाल लेना है। तो एक प्लेट में इसे हम निकाल लेते हैं। आप लोग अगर चाहो इसको ऐसे ही खाना तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। और उसी कढ़ाई में अब हमें प्याज डालना है। तो यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट लिया था बारीक बारीक, तो उसको डालेंगे। और एक गुली लहसुन का हमने छुड़ा लिया था तो वो डालेंगे। एक इंच अदरक के टुकड़े को ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है हमें। भूनना इतना है ताकि प्याज और सारे मसाले जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और कलर इसका चेंज हो जाए। और यहाँ पे हम कुछ खड़े मसाले ऐड कर रहे हैं, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च के काली मिर्च, दालचीनी के टुकड़े और तीन हरी मिर्ची। और ये देखिए अच्छे से सभी चीज़ें भून चुके हैं। अब इसको हमें ठंडा करके मिक्सी के जार में ऐड करके इसका हमें एक फाइन पाउडर पेस्ट बना लेना है। बिल्कुल बारीक साइज में, पानी वगैरह हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस हमें ऐसे ही इसका पेस्ट बना लेना है। और यहाँ पे देखिए हमारा पेस्ट बन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर दे रहे हैं। आधी चम्मच हम काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रहे हैं। इसमें और मसाले नहीं यूज होते हैं तो बेसिकली हम इसमें और मसाले यूज नहीं करेंगे। उसी कढ़ाई में हमें तेल ऐड करना है और साबुत तीन लाल मिर्च ऐड करेंगे और दो तेज़पत्ता ऐड करके और इन सारे चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे, चटकने देंगे। और ये कलर चेंज हो चुका है तो हमने मसालों का जो पेस्ट बनाया था उसको हमें इसमें ऐड कर देना है। और मिक्सी के जार के धूल को धुल कर हमें, सॉरी पता नहीं क्या बोले जा रहे हैं, मिक्सी के जार धुल के हमें थोड़ी सी पानी भी ऐड कर देना है इसमें और अच्छे से चलाते हुए भून लेना है। इसको हमें ढक कर भून लेंगे तो ढक्कन बंद कर देते हैं, लेकिन हमें बाद बीच बीच में एक दो बार चेक कर लेना है। तो हमने यहाँ पे एक दो बार बीच बीच में चेक कर लिया था और ये ग्रेवी जो है काफ़ी भून चुका है, तेल ऊपर सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें तीन चम्मच दही ऐड करेंगे। दही को हमने फेंट लिया था ताकि कोई भी लम्स वगैरह गुठली वगैरह ना, ना रहे। और इस स्टेज पे हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था। तो काफ़ी लोगों की शिकायत होती है कि दही हमारा फट जाता है, तो इसी वजह से फटता है कि आप लोग गैस का फ्लेम ऑन करके ही दही को ऐड करते हो, पहले ऑफ करके तब दही को ऐड करना होता है। दही के साथ अच्छे से पकाने के बाद मसालों को और उसके बाद हमें क्रीम ऐड करना है। तो यहाँ पे हम दो चम्मच क्रीम ऐड कर रहे हैं। तो अगर आपको क्रीम ज़्यादा ऐड करनी हो, ज़्यादा क्रीमी आपको चाहिए तो थोड़े से क्रीम और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच क्रीम ऐड कर दे रहे हैं और इनको अच्छे से भूनेंगे। और देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से मसाले जो है भून चुके हैं, तेल ऊपर आ चुका है। अब हमें इसमें कबाब को ऐड कर देना है। फ्रेंड्स यकीन मानिए बहुत ही स्मूथ, बहुत ही सिल्की, बहुत ही टेस्टी ये ग्रेवी जो है वो बन के तैयार होती है बहुत ही कम मसालों में। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे हमें मसालों में ऐड करके कबाब को और दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि इसकी ग्रेवी की जो टेस्ट है वो कबाब के अंदर चला जाए। अब यहाँ पे हमारा कबाब जो है अच्छे से मसालों के साथ भून चुका है। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। तो ग्रेवी आपको जैसी रखनी है, इसकी ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी ही होती है तो हमें ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना है। अगर आपको पतली रखनी हो तो आप इसमें डेढ़ गिलास पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको ढक कर पका लेना है। तो यहाँ पे हम ढक के पका लेंगे और उसके बाद हमें सर्व कर लेना है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।